studyiq ias, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों Chandrayaan-3 की जो सफलता है इसकी वजह से मैंने आपको पहले भी बोला था कि देश के अंदर कई सारे बदलाव होने वाले हैं। जो डेवलपमेंट है, इकोनॉमिक डेवलपमेंट की मैं बात कर रहा हूं, कई सारे जो कंपनीज हैं जो स्पेस से जुड़ी हुई हैं वो काफी बड़ी होने वाली हैं। अभी तो हम अपने देश के लिए कई सारे कंपोनेंट्स बनाते हैं, लेकिन आगे चलकर Chandrayaan-3 की जो सफलता है उसको देखते हुए हमारी जो कंपनी है वो वर्ल्ड क्लास कंपनीज बन सकती हैं। कई सारे जो कंपोनेंट्स हैं उसको एक्सपोर्ट किए जा सकते हैं। और आप देख सकते हो स्पेस स्टॉक से जुड़ी हुई 13 कंपनीज, बताया जा रहा है कि उन्होंने 2.5 बिलियन डॉलर ऐड किया है एक हफ्ते के अंदर, क्योंकि Chandrayaan-3 की सफलता ऑलमोस्ट तय मानी जा रही थी। और ये जो कंपनीज हैं, मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा आगे कि ये जो कंपनीज हैं उन्होंने काफी सारा कंट्रीब्यूशन किया है Chandrayaan-3 की सफलता में, और इसी की वजह से उनके जो शेयर के प्राइसेस हैं वो भी काफी तेजी से बढ़े हैं। इनफैक्ट 40-40% से ज्यादा बढ़े हैं विद इन 1 वीक। ये आप देख सकते हो Chandrayaan 3 sparks bullish run in Indian space stock. तो इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे कि एग्जैक्टली इसका मतलब क्या हुआ, कौन सी कंपनीज हैं, क्या कंट्रीब्यूशन उन्होंने किया है, चाहे एल एंड टी हो गया, भेल हो गया, भारत सरकार की कई कंपनीज हैं। चलिए इसके बारे में डिटेल से समझेंगे, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा कल से ही हमारा 3 लाइव बैच UPSC 2024 के लिए लॉन्च किया गया है, जिसके अंदर आपको प्रीलिम से लेकर Interview तक की पूरी तैयारी कराई जाती है। सभी क्लासेस लाइव होते हैं, पर्सनल मेंटर आपको दिया जाता है, टेस्ट सीरीज होता है, कुछ भी और लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए, कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जा सकते हैं। यूज करिएगा कोड अंकित लाइव चेकआउट के टाइम, क्योंकि ये जो कोड है इसको इस्तेमाल करने से सबसे ज्यादा आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। और इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए Chandrayaan-3 जो है आपको पता होगा पिछले महीने ही यहां पर जुलाई में इसको लॉन्च कर दिया गया था, लेकिन उसके बाद से आप देखोगे तो जिस तरह के स्टेटमेंट्स आ रहे थे इसरो की तरफ से, वैज्ञानिकों की तरफ से, ऐसा लग रहा था कि Chandrayaan-3 ऑलमोस्ट सफल हो जाएगा। अभी आपने देखा जस्ट 2-4 दिन पहले लूना 25 वो क्रैश हो गया। मतलब रशिया जिसके पास इतना सारा एक्सपीरियंस था, उसने कई सारे मिशंस ऑलरेडी सक्सेसफुली भेजे हुए थे चांद पर, वो भी क्रैश कर जाता है। लेकिन कहीं ना कहीं हमारे यहां पर काफी हद तक श्योरिटी हो गई थी कि Chandrayaan-3 जो है वो सफल हो जाएगा। और इसी को देखते हुए Chandrayaan-3 को बनाने में इसमें कंट्रीब्यूट करने वाली जो कंपनीज हैं, जाहिर सी बात है उनको भी फायदा होता, क्योंकि अगर आप समझिए अगर कोई भी प्रोजेक्ट सक्सेसफुल होता है तो उससे जुड़ी हुई जो भी कंपनीज होती हैं उनकी भी तो वैल्यू बढ़ती है ना, क्योंकि आगे फ्यूचर में उनको और फायदा होगा। तो बेसिकली मैं बात कर रहा हूं यहां पर मार्केट कैपिटलाइजेशन की। मार्केट कैपिटलाइजेशन क्या होता है जल्दी से मैं आपको बता देता हूं। जैसे कि मान लीजिए कोई शेयर है, जैसे रिलायंस, टाटा, ये जो शेयर्स होते हैं ना, स्टॉक होते हैं। मान लो कोई शेयर है एबीसी, अगर मान लो उसका टोटल नंबर ऑफ शेयर्स है 100 और एक शेयर की कीमत है पचास रुपए, तो इसका टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा 5000। मतलब कि उस कंपनी की वर्थ कितनी है? 5000 रुपए की। तो यहां पर क्या है कि आप देख सकते हो कि 13 ऐसी कंपनीज हैं जो स्पेस स्टॉक से जुड़ी हुई हैं, जिन्होंने इस पूरे स्पेस सेक्टर के अंदर कंट्रीब्यूशन किया है। उनका आप देख सकते हो 2.5 बिलियन डॉलर का वैल्यूएशन बढ़ा है। मतलब कि उनकी जो वर्थ थी ना, उसमें 2.5 बिलियन डॉलर ऐड हो गया है। सोचिए 2.5 बिलियन डॉलर मतलब होता है आज के डेट में 21,000 करोड़ रुपए के आसपास, और ये सिर्फ वन वीक के अंदर हुआ है। इनफैक्ट इसमें से 7 ऐसी कंपनीज हैं जिन्होंने, जिनका जो पूरा ओवरऑल स्टॉक है वो 52 वीक्स हाई पर चला गया है। खैर, ये कंपनीज हैं कौन, क्या क्या करती हैं ये कंपनीज, उसके बारे में डिटेल से समझते हैं। देखिए, ये जो कंपनीज हैं बेसिकली क्या करती हैं, जो क्रूशियल इक्विपमेंट हो गया, जिसमें कि इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट हो गया, मेटल गियर्स हो गया, जो, जो रॉकेट कम्युनिकेशन के लिए वाइटल चीजें होती हैं, नेविगेशन के लिए इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, प्रोपल्शन हो गया, इस तरह की जो चीजें होती हैं जो रॉकेट के अंदर इस्तेमाल किया जाता है, Chandrayaan-3 में भी इस्तेमाल किया गया है। ये सारे जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट्स होते हैं ये कंपनीज ने प्रोवाइड किया है। अब ये कंपनीज कौन-कौन सी हैं, जैसे कि आप देख सकते हो जेन टेक्नोलॉजीज हो गया, पीटीसी हो गया, जीनस पावर इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, पीजी इलेक्ट्रोप्लास्ट हो गया, इनफैक्ट एलएनटी भी इसके अंदर शामिल था, मिश्र धातु निगम बीएचईएल जो कि सरकारी कंपनी है, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है, आपको पता होगा, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड आपको पता है, वालचांद, वलचा, वालचंद नगर इंडस्ट्रीज, फिर इस तरह की कई ऐसी कंपनीज हैं। टोटल 13 कंपनीज हैं जो स्पेस सेक्टर से जुड़ी हुई हैं। तो उन्होंने काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है, उनका जो एक्सपर्टाइज है वो Chandrayaan-3 में काफी काम आया है। तो आप ये मत समझिएगा, देखो इसरो तो इंपॉर्टेंट रोल निभाता ही है, लेकिन जरूरी होता है कि क्या इसरो को अगर जो सामान चाहिए, मान लो अगर हमारे वैज्ञानिक हैं, अगर वो कोई सामान की डिमांड करते हैं, कंपोनेंट की डिमांड करते हैं, तो क्या वो कंपोनेंट हमारे देश के अंदर बनता है कि नहीं बनता है, ये भी बहुत मैटर करता है। और इसीलिए ये कंपनीज ने काफी सारा कंट्रीब्यूशन किया है Chandrayaan-3 के सक्सेस में, जिसकी वजह से बताया जा रहा है कि आगे आने वाले समय में, भविष्य में इन कंपनीज को फायदा होगा और इसी की वजह से इनके जो शेयर के प्राइसेस हैं वो तेजी से बढ़े हैं। जैसे कि कुछ कंपनीज की अगर हम बात करें, ये आप देख सकते हो पीटीसी इंडस्ट्रीज, पता है आपको ये एक हफ्ते के अंदर कितना बढ़ा, लगभग 45% के आसपास। सोच के देखिए 45% इसका वैल्यू बढ़ा है। फिर इसके अलावा यहां पर आप देख सकते हो लिंड इंडिया, इन्होंने भी काफी सारा कंट्रीब्यूशन किया। जैसे कि एक इंडस्ट्रियल गैस फर्म है, तो बेसिकली क्या है कि जो Space missions होता है उसके अंदर स्पेशलाइज्ड गैसेस की आवश्यकता पड़ती है, तो वो सारी जो गैसेस हैं वो इसी के द्वारा दिया गया है। जैसे कि रॉकेट के अंदर जो प्रोपल्शन सिस्टम हो गया, सैटेलाइट ऑपरेशन के लिए जो प्रोपल्शन सिस्टम चाहिए होता है, तो उसके लिए जो गैसेस की आवश्यकता होती है वो लिंड इंडिया ने प्रोवाइड किया था। और इसी की वजह से आप देखोगे इनका भी लगभग चौबीस परसेंट के आसपास एक हफ्ते के अंदर राइज हुआ है। इनका जो शेयर प्राइस है वो 24% राइज हुआ है। क्यों हुआ है? सिंपल सा चीज है, क्योंकि अगर ये सक्सेसफुल होता है मिशन तो इनको भी आगे बेनिफिट होगा, इनसे और ज्यादा ऑर्डर्स मिलेंगे और कंपनीज को मुनाफा होगा। I hope आप समझ रहे होंगे। फिर इसके अलावा यहां पर सेंटम इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, इन्होंने काफी सारा कंट्रीब्यूशन किया है। जो क्रिटिकल मॉड्यूल्स होता है उसको सप्लाई करने में, उसमें काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया है। एवेंटेल हो गया, ये सैटेलाइट कम्युनिकेशन प्रोवाइडर है इसरो का, ये इन्होंने भी यहां पर कंट्रीब्यूशन किया है, जिसकी वजह से 12% इनके शेयर के प्राइसेस में राइज हुआ है। या आप देख सकते हो ब्लूमबर्ग का यहां पर पूरा रिपोर्ट आया था जिसके अंदर बताया गया कि सबसे ज्यादा किस जो इंडस्ट्रीज हैं उनको यहाँ उनका स्टॉक प्राइस बढ़ा है। सबसे ज्यादा तो पीटीसी इंडस्ट्री मैंने आपको बता दिया 43-45% बढ़ा है। जेन टेक्नोलॉजीज हो गया, लिंड इंडिया मैंने आपको बता दिया, एवेंटेल हो गया, सेंटम इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, इन सबके स्टॉक के प्राइसेस अच्छे खासे आपको देखने को मिलेंगे। फिर इसके अलावा यहां पर और भी मैं आपको बताता हूं कि जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया गया है अलग-अलग कंपनीज के द्वारा, जैसे कि एल एंड टी हो गया, इन्होंने बेसिकली अगर आप देखोगे तो जो क्रिटिकल बूस्टर सेगमेंट होता है ना उसको मैन्युफैक्चर किया है। जैसे हेड एंड सेगमेंट है, मिडिल सेगमेंट है, उसके अंदर जो बूस्टर्स होते हैं उसका मैन्युफैक्चरिंग एल एंड टी के द्वारा किया गया है। They have also supplied ground and flight umbilical plates और इस तरह की कई सारी चीजें एल एंड टी के द्वारा भी मैन्युफैक्चर की गई हैं। वैसे यहां पर आपको पता है एक पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग है मिश्र धातु निगम। अब इन्होंने क्या किया है कि कई सारे जो अलॉयज होते हैं जैसे cobalt and nickel base alloy हो गया, टाइटेनियम अलॉय हो गया, स्पेशल स्टील हो गया, ये सारी चीजों को मैन्युफैक्चर करके मिश्रा धातु निगम ने दिया है Chandrayaan-3 के मिशन के लिए और इनको भी फायदा हुआ। भेल की तरफ से भी आप देख सकते हो यहां पर जो बैटरीज हैं, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, इन्होंने बैटरीज प्रोवाइड किया है Chandrayaan-3 के लिए। और भेल का ही यहां पर एक फर्म है जिसका नाम है वेल्डिंग रिसर्च इंस्टीट्यूट, इन्होंने यहां पर जो बाई मेटलिक एडाप्टर्स होता है वो भी मैन्युफैक्चर करके दिया है for cryogenic stage. Cryogenic stage आपको पता होगा, इसमें जो लिक्विड फ्यूल होता है वो ले जाया जाता है और उसमें जो बाई मेटलिक एडाप्टर्स है वो भेल ने बनाया। वैसे ही हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड आपको पता है एचएल, इनका भी कॉन्ट्रीब्यूशन रहा, वलचांद नगर का कॉन्ट्रीब्यूशन रहा, एमटीआर टेक्नोलॉजीज। मतलब ओवरऑल I hope आप समझ गए होंगे कि काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया गया है इन इंडस्ट्रीज के द्वारा। अब देखिए इसकी वजह से एक बहुत पॉजिटिव इंपैक्ट भारत की अर्थव्यवस्था में आपको देखने को मिलेगा। कहने का मतलब यह है कि अगर ये फर्म्स, ये जो कंपनीज हैं वो एसेंशियल कंपोनेंट और टेक्नोलॉजीज प्रोवाइड करते हैं तो इसकी वजह से भारत की जो टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटीज है उसमें भी इजाफा होता है। ये आप मत समझिए कि सिर्फ जो सरकारी कंपनीज हैं उन्हीं की वजह से सब कुछ होता है। अगर हम यूएस, यूएस सबसे बड़ा एग्जांपल है अमेरिका, देखिए वहां पर जो प्राइवेट कंपनीज, आप स्पेस एक्स की बात करिए, ये सब क्या है, ये एलॉन मस्क की कंपनी है, प्राइवेट कंपनीज हैं, उनका सबसे इंपॉर्टेंट रोल आज के डेट में स्पेस सेक्टर के अंदर देखने को मिलेगा। तो वैसे ही यहां पर अब यह देखा जा रहा है कि Chandrayaan-3 के मिशन में जितने भी प्राइवेट कंपनीज यहां पर शामिल थे, उनका जो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है, जो कैपेबिलिटीज है, वो आगे काम आएगा सिर्फ भारत के लिए नहीं, पूरे दुनिया के लिए, क्योंकि अब ये लोग एक्सपोर्ट भी करेंगे। क्योंकि अगर मान लो दुनिया के किसी कोने में, अगर मान लो इजराइल यहां पर कोई लॉन्च करता है कोई चीज, अगर मिडिल ईस्ट के अंदर यूएई हो गया, सऊदी अरब हो गया, कल के डेट में ये लोग अगर कोई मिशन भेजते हैं तो उसमें जो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट चाहिए होगा वो भारत की ये कंपनीज यहां पर प्रोवाइड करेंगी। तो सोच के देखिए कितना बड़ा रोल ये कंपनीज प्ले करने वाली हैं। ओवरऑल कंक्लूजन इसका यही निकलता है कि यहां पर जो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट है, भारत का जो फ्यूचर है वो ब्राइट है, और साथ ही साथ इसमें मॉनेटरी गेन तो हो ही रहा है और ये डायरेक्टली हमारे इकोनॉमी को इंपैक्ट कर रहा है, इकोनॉमी को बढ़ाने में मदद कर रहा है। तो यही पूरा वीडियो था। आई होप कि आपको डिटेल से समझ में आ गया होगा कि कैसे ये जो स्पेस स्टॉक हैं, जो कंपनीज हैं भारत की, वो यहां पर भारत के, के इंडस्ट्रीज में, भारत की इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट कर रहे हैं यहां पर टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट के थ्रू। और जाने से पहले एक इंडस्ट्री इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि which among the following industries is the major beneficiary of Mumbai port? जो मुंबई पोर्ट है उसका सबसे ज्यादा मेजर बेनिफिशियरी कौन सा है इन चारों में से? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहां पर स्टोरीज में डाला करता हूं। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, UPSC की अगर आप तैयारी कर रहे हो, just use the code Ankit live to get maximum discount. And I hope की वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।